असलाम अलेकुम स्टुडेंट्स मैं हूँ डॉक्टर इनाउगलग जजबी और आज की इस वीडियो में आपको सेकेंडियर केमिस्ट्री का पेपर स्वार्फ करने का तरीका बताऊंगा और सेकेंडियर केमिस्ट्री में जो जो इंपॉर्टेंट कोईशन्स है वो डिसक्स कर है मेरा यह कहना है कि जब आप ऑप लें करें तो सबसे पहले लौंइंट करने चाहिए जहिंए रिनौ्गैनिक प्रमिंस्ट्री के से स्क्ष्ण से एक कारना होता है और अटन है डॉल हो इसको आप जो है उसके अंदर जो हैं वो डिस्क्रिप्शन लिखें लॉंग से लॉंग कोईशन का जवाब लिखें और फिर उसके बाद शौट कोईशन जो हैं आप टैम करें शौट कोईशन में अगर आंसर ब्रीव भी होगा तो हमारे नंबर कटने के चांसे सकम होगे उसके बाद अब हमने कौन-कौन से के इंक कटने कोईशन्स तह refers करने हैं उसके लिए गौट को चैपर नंबर वन पर्याड़ी कि ऐसे जाएशम में सफ़्य हम अमदेर्व अब मेंड़ीलिफ ऌर्डियोडिक रिबार कि सेकन्ड क्वेशन है क्लासिफिकेशन वेलिमेंट्स बेज़ ऑन एलेक्टरॉनिक कर्फिकेशन यानि एस बाट बाट बालॉग ने के बारे में लिखे एंड शॉर्ट एंड लॉंग पिरियेट्स आफ द पिरियोडिक टेबल चैप्टर नमबर टू हाइडोजन में तीन इंपोर्टेंट कुश्चन से नमबर वन बाइनरी कंपाउंड ऑफ हाइडोजन बाइनरी कंपाउंड छे टाइप से छे की छे आपने कर है आयोनिक हाइडाइड और कॉंपलेक्स हाइडाइड दूसरा सवाल जो हाइडोजन में इंपोर्टेंट है वह है इंडस्ट्रियल प्रपेशन ऑफ हाइडोजन इस्पेशली फ्रॉम वाटर गैस और तीसरा एहम क्वेश्चन है एडॉमिक और नैसा इंडाइडोजन पर यह लॉग कोईशन नहीं है लेकिन यह लॉग कोईशन में आ जाता है तो इसको भी प्रपेर कर लेजिए चैप्टर नमबर थ्री एस ब्लॉक एलिमेंट्स में जो लॉग कोईश्चन है उसमें सबसे इंपोर्टेंट है सॉल वे प्रोसेस दूसरा कास्टनर किलनर प्रोसेस कास्टनर किलनर प्रोसेस फॉर्ट पैनुफेक्ट्चर ऑफ कास्टिक सोड़ा दो यह कोईशन बहुत इंपोर्टेंट है और तीसरा सवाल जो है वह शॉट में है और उसका नाम है डाउन्स प्रोसेस फॉर्द एक्स्टेक्शन ऑफ सोडियो पी ब्लॉक में जो हैं वह वह तीन क्वेश्टन बहुत इंपोर्टेंट है नमर वन ऊस्ट्वार्ट प्रोसेस फॉर्द मैनुफेक्श्ट्र ऑफ नायटिक एज़िट प्रोसेस फॉर्द एक्स्टेक्शन ऑफ अलुमीनियम फ्रॉम बॉक्साइट और यह तीन क्वेश्ट पी ब्लॉक में इंपोर्टन ह है और यह सवाल है जनाब एक्स्टेक्शन ऑफ कॉपर फ्रॉम इच्ट सुल्फाइडोर इस्पेशली दी रिफाइनिंग ऑफ कॉपर और प्रोपरिटीज ऑफ दी ब्लॉक एलिमेंट्स उसमें इंपोर्टेंट सब्सुदादा है वेरिएबल ऑक्सिदेशन नमर नमर तू दी झालर फॉरमेशन नमर त्री मेग्नेटिक प्रोपरिटीज एंद नमर चार कामप्लेक्स फॉरमेशन गिचार प्रोपरिडीज इंपॉर्टेंट है अब हम आ जाते हैं ऑरगनिक सेक्षिन की तरफ और गनिक केमिस्टि का जो चैप्टर नमर वन है यानि चैप्टर प्रिपेर कर लें बहुत अच्छी तरीके से नंबर वन कि फंक्शनल ग्रूप नमबर टू आइसो मेरिजम नंबर थ्री पॉलिमराइजेशन पॉलिमराइजेशन आपने इंडस्ट्री में भी पढ़ी है और चौथा जो टॉपिक है वह है नेचरल सोर्स इस ऑफ और गैनिक आपाउंट अब हम धिके चेप्टिर नंबर सेनी के तरफ चप्टर बहुट नंबर वächst ने सेविन में सबसे ने में इंपॉर्ट Edwards की बात करते हैं जनल मेथाट और प्रिपरिशन यह और आप फिल मेते कर लिए नंबर दूं इसके अंदर हेलोगेनेशन ऑफ मिथेन और इथेन विद मेकैनिजम यह लॉंग कोशन आपके रिपेर कर लिएज़ें अलकीन में और अलकाइन में क्या इंपॉर्टेंड है अलकीन में अलकीन की फर्स थ्री प्रिपेशन अलकोहल से अलकाइललाइट से और विसीनल डाइलाइ इसी तरह अलकाइन के अंदर भी जो अलकाइन की प्रिपेशन है वह आपने करनी है वो भी इंपॉर्टेट है अब आईए केमिकल रियक्शन की तरफ अलकीन के और अलकाइन के केमिकल रियक्शन अलकीन में जर्नल पैटरन आफ मिकैनिजम आफ एलेक्टोफिलिक एडिशन यह आप कर लिजे खुसुसी तोर पर हाइड्रो हेलोजेशन यह आपने खुसुसी तब जोनों करने हैं इसके इलावा अलकीन के अंदर आपने अलकीन की ऑक्सिडेशन का टॉबिक बहुत कंसेटेशन के साथ प्रिपेर करना है आपने में अलकाइन के सब्स्स्रिट्यूशन डियकस्ट और वेरी वेरी इंपॉर्टंट अब आते हैं चैप्टर नंबर 8 अलकाइल Хोलाइड की तरफ। अलकाइल हलाइड बे तीन कोश्चिन सर रार्वेरी वेरी इम्पॉर्टन नमबर वन सन रिएक्षिन एंटि इस स्थाइपes विद मेंकैनिसम से मिलरनी एलिमेने इपोर्डेश इंटिस थाइप विद मेंकैनिसम और तीसरों क्वेस्टेंज हैं एप्लिकेशंग ऑफ ग्रीनाट ईएजट इस्पेशली एप्लिकेशंग ऑफ ग्रीर्वीजर्ट ये विद्रेस्पेकट टू अलकोहल पीपेशन एन कार्बोक्जेलिक असिद प्रिपेशन इनकी अलकामर्यव उच्ञेटर नंबर नाइन अलक स्टार्च और मोलेसिस यह लॉंग कुश्यन है अल्कोहल का सबसे इंपॉर्टेंट दूसरा अल्कोहल का जो इंपॉर्टेंट कुश्यन है वह को हल्की कैमिकल रियक्शन्स इस्पेशली जो मैं आपको बता रहा हूं कंडेंसेशन डि हाइडरो हेलोगेनेशन ऑक्सिडेशन ये तीन रियक्शन्स बहुत इंपॉर्टेंट है यह अपने उसी तौर पर प्रिपेर करने नहीं आपने सबसेशन की था ली 對 प्रिपेर करेंगे यानि यह दोनों ही अल्डिहाइट की और किटोन की में सब्सक्राइब करने लिबॉर्टरी टेस्ट डाइट डिस्ट्रिंगिश बिट्वीन अल्डिहाइट एंड फैलिंग टेस्ट इसके लावा आपने इसमें प्रिपेर करना है कुछ की एक्षिन यह दारों रियक्षिन छैने फॉम एक्षिन अल्ड今日ेस वेटिन अर्यजित आपने ऐखने और एक रियक्शन जो है उसको आपने सिर्फ इक्वेशन उसकी प्रिपेर कर दी है वो है पॉलिमराइजेशन अब आते हैं चैप्टर नंबर टैन की तरफ चैप्टर नंबर टैन में इस साल जो बायो मालीक्यूल जो है बहुत इंपॉर्टेंट है और वो कंफर्म आ रहा है वो है काबो है ये और उसकी टाइप्स एक तो यह आपने अपने इसको गोतरु करना है इसके लावा एक और जो है वह आपको सुसी एक साम के अंदर और आपका सवार निकल जाएगा चैप्टर नमबर 11 इंडस्टी में क्या करना है कौन सी इंडस्टी करनी है पांच इंडस्टी में मेरे हिसाब से प्लास्टिक सिंथितिक फाइबर आप करनेंगे तो आपकी निकल जाएगा लेकिन अगर आप सेव साइट पर होना चाह रहे तो आप जो है वह डिटर्जिंट भी जो है वह कर लें इसके लाब नॉमनकलेचर रहे है वह तो आपको पता है वह तो आपकी प्रैक्टिस से आपको आता है तो लेक्षर में मेरा इरादा या है कि जु शौड आंसर औराक कोश्चंस है वह मैँ आपको सॉल्ख करवा हूं छोटे शौड आंसर जिनके एक लाइं का आंसर है यह रीब आंसर शॉबर्ट आंसर है वह पिर में है आपको अगले लेक्षर में कराऊउ तो तब तक लिए मुझे जाद दीजिए अपना ख्याल रखिये और कुरोना वाइरस से परिशान होने की भुलकुल कोई ज़रूरत नहीं नहीं है वो लोग जिनकी एग जो है वो 50 से कम है 60 से कम है कुछ नहीं होगा उनका यंग को यंग जनरेशन को यूट को कोई प्राब्लم नहीं है तो हमें अपना ख्यार रखना है सिर्फ अपने बुज़रों का उन को करोन वायरस से बचाना है और उनको प्रोन वायरस से बचाने के लिए यह है कि हम जूआ है उनके साथ कम से कम जूआ कोई इंटरैक्ट करें उन से एक खास सिस्स रखें और उनकी सफाई के ख्याल रखें उनको बिमार नी होने दें और अगर उनकी इम्यूनिटी जो है वो कंसूर है तो उसको इम्यूनिटी को जो है वो इनहांस करें उनको यखनी पिलाएं उनको जुशादा पिलाएं उनको वाइटमिन सी यानि और बताओं आपको कि आप लोग जो हैं वो अपने नाक में दो खत्रे सेतून का तेल चार दफ़ा सुबह दुपहर शाम रात को डालें तो इन्शालला करूना वाइरस से आपका आपका वहफूस हो जाएंगे आप आपका ताफूस हो जाएगा तो मैं उमीद करता हूँ कि ये सारी सिच्वेशन में आप लोग पैनिक नहीं होंगे अल्ला पे भरोसा रखिए अल्ला पे तवक्यूल कीजिए कुछ नहीं होगा इन्शालला होगे अल्ला हाफिस